आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में डॉक्टर साहब। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी कि अगर घर में हम फर्नीचर की बात करते हैं तो उसका क्या यूज है, क्या महत्व है?
जी
ये तो सभी जानते हैं फर्नीचर घर को डेकोरेट करता है, लेकिन क्या vastu से भी जुड़ा होता है फर्नीचर?
श्योरली हम आपको बताएंगे, क्योंकि लाइव vastu में आज हम फर्नीचर के बारे में ही आपको बताने जा रहे हैं। फर्नीचर इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि किसी भी तरीके से हम अपने अगर शरीर का श्रृंगार करते हैं तो आप अपने घर का श्रृंगार फर्नीचर के थ्रू करते हैं, तो अलंकृत हो जाता है, पूरा डेकोरेट हो जाता है आपका घर, ब्यूटीफाई हो जाता है आपके फर्नीचर से। दोस्तों, मेन डोर के बाहर हम और अंदर कैसा फर्नीचर रखें, ज़रूरी नहीं है कि मेन डोर आपका सिर्फ अकेला मेन डोर हो। मेन डोर के अंदर या बाहर हम अक्सर शू रैक रख देते हैं और एक हम डेकोरेटिव ग्लास रखने के लिए शेल्फ लगा देते हैं या अक्सर हम चेयर्स रख देते हैं। तो कैसे होने चाहिए, कहाँ पर होना चाहिए ये फर्नीचर? जब भी हम मेन डोर की बात करते हैं तो हमें शू रैक बहुत सबसे पहले ध्यान में आता है। तो शू रैक ऐसे रखना चाहिए कि मेन डोर से एटलीस्ट 4 फुट का दरवाज़ा आपके बिल्कुल फ्री होना चाहिए, 4 फुट की ओपनिंग फ्री होनी चाहिए, ऑब्स्ट्रक्शन बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। उसके शू रैक के ऊपर आप कुछ अच्छी सी चीज़ रखेंगे, फ्लावर पार्ट रखेंगे या कोई अच्छा डेकोरेटिव रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर मेन डोर पर हम चेयर्स रख रहे हैं, मेन डोर के आसपास एक लॉबी बना रहे हैं और चेयर्स रख रहे हैं, तो वह चेयर्स मूविंग नहीं होनी चाहिए, फिक्स्ड चेयर्स होनी चाहिए। जी।